प्रकृति हमारी माँ है, माँ से लड़ना नहीं, प्यार करना चाहिए। और माँ ऐसी है कि बच्चों को कब क्या चाहिए उसके हिसाब से ही वो देती हैं। जब दांत न थे तब दूध दियो, जब दांत दिए क्या अन्न न दी हैं। जो जैसी ज़रूरत है वैसा दे देती है। मैं उद्यान में भ्रमण कर रहा था, मैंने सोचा मेरे हाथ एक चीज़ लगी और मुझे लगा कि ये तो माँ ने इस समय की समस्याओं का इलाज दिया है लोगों को। नई पीढ़ी पहचान नहीं पाती चीज़ों को, बल्कि अगर नाम भी लें तो वो कहते हैं वो डॉक्टर साहब तो बता ही देंगे, या जो हर्बल मेडिसिन वाले हैं वो बता देंगे। आप भी पहचानिए। देखिए क्या है ये मेरे हाथ में, बड़ी प्यारी सी चीज़ है ये। अब इसके बारे में आप बहुत कुछ सोच सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि ये आ, कौन सा फल है, फल है भी या नहीं है, कोई जंगली चीज़ तो नहीं है। लेकिन ये है विभीतिका। विभीतिका बड़ा प्यारा फल है, कषाय है ना, क्योंकि छह रसों में हम अपने मन भाते रस तो खाते रहते हैं, खट्टा, मीठा, चरपरा, नमकीन, लेकिन कड़वा और कषाय नहीं खाते। इस समय जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आती हैं उनमें कफ दोष, खांसी, नज़ला, हिक्का, यानी कंठ के विकार हो जाते हैं। और उस माँ प्रकृति ने इस प्रॉब्लम के आने से पहले ही हमें ये दे दिए विभीतिका, जिसको आम बोलचाल की भाषा में आप बहेड़ा भी कह देते हैं। बहुत से लोगों ने आज पहली बार देखा होगा ये, लेकिन क्या करना है इसका, यानी गले से संबंधित कोई भी रोग क्यों ना हो, उसमें ये आपके लिए बहुत प्यारी सी टॉनिक है, आहार है। ये अमृत फल हैं, इनको दवाइयों की श्रेणी में नहीं हम गिनते, इनका सेवन होना चाहिए। तो आप आजकल गर्म चीज़ें पीना पसंद करते हैं, तो इस बहेड़े के फल के इस छीलक को उतारिए, फोड़ लीजिए इसको, ये अलग हो जाएगा। और एक बहेड़ा पानी में, जैसे आप चाय पकाते हैं तो ऐसे ही बहेड़ा पकाएं, उसमें कुछ पत्ते तुलसी के डाल लें, और इसको पका करके फिर चाय की तरह सिप करके आप ले सकते हैं। चाय की तरह इसलिए कह देते हैं हम कि आप लोग चाय पीते हैं ना, वरना हम तो आश्रम में जब कोई व्यक्ति आए तो हम पूछते हैं आप दूध लेंगे, मट्ठा लेंगे या विषपान करेंगे यानी चाय, तो वो कहता है नहीं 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 जी विषपान नहीं करना, यही पिला दो। तो ऐसे ये अमृत है, तो ये चाय क्योंकि आप लोग पीते हैं इसलिए उसका उदाहरण दिया कि आप सिप करके पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, सिप करके पीते हैं। तो विभीतिका को फोड़ करके इसका जो ऊपर का छीलक है इसको सारे को गूदे समेत बहुत अच्छी तरह से पका करके, और उसमें मैंने कहा कि पकाते समय ही तुलसी के थोड़े पत्ते डाल लीजिएगा, और जब उसे पका करके उतारें तो उसमें आधा चम्मच शहद मिला लीजिएगा। ये एक बहुत टेस्टी पेय हो जाएगा आपका। दिन में दो बार पी लिया तो आपको कंठ रोगों में, चाहे वो स्वर संबंधी है, चाहे वो थायराइड संबंधी है, चाहे वो कफ और खांसी संबंधी है, हिक्का यानी धसका संबंधी है, वो सब चीज़ें सहज में गायब हो जाएंगी और आपकी वाणी में एक माधुर्य और बोलने में एक निरंतरता आ जाएगी। एक चीज़ और है, इसके अंदर से जब इसको फोड़ेंगे ना तो आपको एक गुठली निकलेगी। वो गुठली भी आप उसको गुठली को फर्दर फोड़िए और जब उसे और फोड़ेंगे तो उसके अंदर से एक बीज निकलेगा गुठली के अंदर से, जो बिल्कुल गिरी उसकी समझिए, तो इसकी गिरी का आप सेवन करिएगा, उसमें भी ये सारे गुण हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और बच्चे तो उसको बड़े मन से खाएंगे। तो आपको आजकल ताज़ा फल विभीतिका का मिलेगा, ना समझ में आए तो बहेड़ा कह लीजिए, लेकिन इसको पीना भी है और इसको खाना भी है। स्वस्थ रहें।